हाय फ्रेंड्स, मैं श्रद्धा स्वाद अनोखा में आपका मैं स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ dahi puri. आधा कटोरी चावल का आटा, आधा कटोरी दही। दही खट्टा नहीं है तो आप एक कटोरी भी ले सकते हैं। ये कटोरी से दो कटोरी सूजी, स्वाद अनुसार इलायची पाउडर, दो या तीन चम्मच घी, कटे हुए ड्राई फ्रूट, तीन कटोरी शक्कर और पानी। दही पूरी बनाने के लिए बैटर तैयार करते हैं। पहले लेंगे सूजी, बाद में लेंगे हम चावल का आटा। अभी थोड़ा घी गरम कर लेंगे। अभी जाएगा इसमें दही। अभी मैं इसको मिक्स करने वाली हूँ। इसे अब हम हाथ से मिक्स करेंगे। अभी लेंगे थोड़ा सा पानी, थोड़ा थोड़ा डाल के इसको अभी हम बैटर बनाएंगे। अभी ये बैटर हमारा रेडी नहीं हुआ है, क्योंकि इसे रेडी होने के लिए एक से डेढ़ घंटा इसको हमें रखना होगा। अब हम इसे ढककर रखते हैं। अभी हम पहले चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो ये जो हमने तीन कटोरी शक्कर ली थी, उसमें हम इस वो अभी इसमें हम डालेंगे पैन में डेढ़ गिलास पानी पड़ेगा। अभी हम इस, जो गुलाब जामुन के लिए हम बनाते हैं उससे गाढ़ी चाशनी हम बनाएंगे। फ्रेंड्स, अभी जब तक ये चाशनी बनती है तब तक हम अपना बैटर थोड़ा सा अच्छे से मल लेते हैं। उसके लिए पहले इसको थोड़ा सा पानी का हाथ लेके अच्छे से मलना है ताकि उसकी अच्छे से पूड़ी बने। चाशनी हमारी रेडी हो गई है। और देखने के लिए हमें अभी इसका ये करना पड़ेगा। देखो, जैसे हम इसको ऐसे अभी कर रहे हैं तो इसकी ये तार टूट रही है। और दूसरा ये है कि अभी हम इसमें डालेंगे तो ये देखो कैसे इसकी इसका तार टूट रहा है और इस पे यहाँ पे वो जम गया है। तो हमारी चाशनी ये तैयार है। इसको भी हम बंद कर देते हैं। अब हम इसकी रोटी बना लेंगे।
अभी हमारी रोटी तैयार हो गई है और आप इसे अपने मनचाहे आकार में कट करें। अभी हमें इस पूड़ी को तलना है। इसके लिए हमें लेना होगा तेल। इसको अभी हम अच्छे से और एकदम इसको भी ब्राउन भी नहीं ला ब्राउन भी नहीं करना है, इसको हल्का ब्राउन हमको अभी करना है, एकदम से ब्राउन भी नहीं करना है। अभी ये हल्का ब्राउन हो गया है, अभी इसे इसको हम निकाल लेंगे। अभी इसमें स्वादानुसार इलायची पाउडर जाएगा। पीछे अभी अच्छे से मिला लेंगे इसको। चाशनी अभी एकदम ठंडी भी नहीं है और एकदम गर्म भी नहीं है और हमारी पूड़ी भी थोड़ी ठंडी हो गई है। तो अभी हमको ये करना है कि इसमें पूड़ी डालना है। अभी हमारी पूड़ी इसमें हमने डाल दी है। अभी इसको तुरंत निकालना है। अभी हम इसको प्लेट में सर्व करेंगे। अभी हम इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो फ्रेंड्स, ये विदर्भ स्पेशल dahi puri तैयार है।
फ्रेंड्स, इसे आप दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
ये dahi puri कैसी बनी है ये आप बनाकर हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को Like, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखते रहिए स्वाद अनोखा।